हाँ तो चलो यार सुबह हो चुकी और यार क्या ही तो नीद आया मेरे को अरे यार सुबह सुबह सोने में मेरे को कितना मज़ा आता है लेकिन एक सेकंड यार ये क्या हो रख है मेरे बैड पे लाल लाल सा यार ये तो वीमल है लेकिन मैं तो वीमल खाते ही नहीं इस सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ हाँ तो चलो यार मैं जल्दी से उपर चलता हूँ और उपर चलके थोड़ा सा जिम कर लेता हूँ और यहां पे तुम लोग देखो यार यह रहा मेरा बड़ा सा जिम कितना बड़ा जिम बना रख है मैंने पूरे गर के अंदर तो चलो यार यहां पे मैं थोड़ी सी जंपिंग कर लेता हूँ क्योंके जंपिंग करने से मेरा कद बड़ा होता है तो चलो यार अभी मैंने जंपिंग तो कर ली अभी में थोड़ी दoween nostra पर रनिंग कर लेता हूं क्योंके खाखा के मोटा हूँ चुका हो न ne और यारा तो मैं जीन करकर के ठक चुका हूं चलो यार अभी जलिए से नीचे चलता हूं और यहां पे तुम लोग देखो यार यह रहा मेरा बड़ा सा गर कितना बड़ा गर है मेरे पास और यहां पे यह रहा मेरा बेडरूम लेकन यार यहां पे तो दो जन सोते हैं और मेरी तो कोई है ही नहीं और यहां पे तुम लोग देखो मेरा बड़ा सा टीवी कितना बड़ा टीवी है मेरे पास और ये रहा मेरा कम्पूटर जिसके अंदर मैं जीटी एक गूलूलूलू खेलता हूँ चलो यार जल्दी से बाहर चलता हूँ और बाहर चलके आज के मोसम के नजारे लेता हूँ अरे यार आज का मोसम तो कितना बढ़िया हो रहा है और कितनी ठंडी ठंडी हवा चल रही है यहां पे मोसम तो ऐसा लग रहा है दिल गाटन गाटन हवा बहुत मया आ रही है यहां पे औरे यार लेकिन एक सेकंड ये क्या वाई टाइम कितना ज़्यादा हो गया और पूरे दस बज गये अरे यार आतो मेरे को अपने दोस्त बबलू की बच्छडे पार्टी में भी जाना था तो चलो यार मैं जल्दी से अंदर चलता हूँ और पार्टी के लिए रैडी हो जाता हूँ फिर पार्टी में चला जाँगा और यहां पे चलो यार मैं पूरे पांच मिनट के अंदर बिना नहाए पार्टी के लिए रेडी हो चुका हूँ चलो यार मैं जल्दी से पार्टी में चलता हूँ और यहां पे तुम लोग देखो यार यह रहा मेरा दस साल पुराना हाया बूसा बूसा बाइकन बूसा पीजा खाऊंगा बर्गर काऊंगा यम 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 एहे रहा नहीं जाता बाकी यार तुम लोग है टुकर टुकर हसरे हो यार भी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर लो यार नहीं तो चलो यार यहां पे अपने हायाबूसा को ले के मैं आ चुका हूँ अपने दोस्त की बढ़िया बढ़िया सूपर बाइक का रखे हैं मेरे दोस्त बबलू की बढ़िया पार्टी में लेकिन यार एक सेकंड ये इतनी सारी गाड़िया यहां पे क्या कर रही है यार मेरे सारे दोस्तों के पास तो सूपर बाइकर तो ये गाड़िया कहां से आई और यार ये गाड़ियां तो कितनी बढ़िया लग रही है और यहां पे तो यार फोर्चुनर, लेजंडर, रोल्स, रोइस, बुगाटी और ये क्या यार लेंबोर गिनी बन यार अरे यार लेकिन यहां पे कोई बन्दा तो मिर को दिखाई नहीं दे रहा तो चलो यार ये लेंबोर गिनी की साथ एक सेलफी ले ले लेता हूँ अबे अबे तु कोन है और यहां पे क्या कर रहा है क्या तु हमारी गाड़ी चोरी करना चाहता है टकलू खजब बेज़ जती है अरे यार लेकिन एक सेकंड ये तो बबलू और बबलू के दोस्त है अरे बबलू क्या हो गया तु ज़े यार तु मुझे मार क्यों रहा है अबे अबे टकले बंटी तेरी अकात कैसे होई मेरी गाड़ी को हाथ लगाने की और तु क्या यहां पे पार्टी में आ गया बिन बुलाया मेहमान अरे क्या क्या ये गारियां तुम्हारी हैं अरे यार बबलू तुम्हारे पास तो पहले सूपर बाइक था तो फिर इतनी जल्दी ये गारी कैसे ले ली अबे अबे वो क्या है न कि हमारे गर में पैसे रखने की जगाई नी थी इसलिए हम लोगों ने सूपर कारे ले ली कैसे हुई हमारी गाड़ी को हास लगाने की क्यूंकि इसको हास लगाने में यह तेरा गर चला जाएंगा और साले बंटी मैंने तुझे पाइटी में बुलाई नी तो तू यहां पे पाइटी में क्यों आ गया बिकारी केके निकल जा यहां से अपने खटारा बाइक को लेके अरे हां हां बबलू मैं यहां से जा रहा हूँ लेकिन यह तुने अच्छा नहीं किया यार तुने मुझे पालटी में बुला के मेरी बेजिती कर दी तो चलो यार यहां से मैं चलता हूँ अपने बाइक को लेके हाँ तो यार आप लोगों ने देखा ना के यार मेरे दोस्तों ने मेरी कितनी कुरकुरी बेज़ती कर दी और यार उन्होंने मेरे को गरीब और कुकुर बोला लेकिन यार मैं क्या करूँ यार मैं बहुत ही जदा गरीब हो चुका हूँ और यार मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं है कि मैं कोई सुपर कार ले लूँ अरे यार चलो कोई बात नहीं मेरे दोस्तों ने अपनी दोस्ती दिखा दी चलो अभी अपने बाइक को लेके गर पे चलता हूँ चलो भई बड़ा गर है और यहां पे तो मेरे गर के अंदर कितना बड़ा स्विमिंग पूल है चलो यार मैं इसके अंदर नहा लेता हूं क्यूंके दो महीने से नहाई नहाई नहाने पर तो यहां बहुत दिनों के बाद नहाने पर तो इसा लग रहा है दिल काटन काटन हो रहा है लेकिन एक सेकंड यार ये कॉल पिसकी आ रही है चलो यार उठा के बात करता हूँ अरे हलो बालक मैं चपरी बाबा बोल रहा हूं और क्या तुम साथ समुंदर पार हमारी दूसरी सीटी के अंदर जाना चाहते हो अरे क्या क्या साथ समुंदर पर हमारी कोई दूसरी सीटी भी है अरे हाँ हाँ बाबा जी मुझे बताओ के मुझे दूसरी सीटी के अंदर जाने के लिए क्या करना होगा तो देखो बालक जो तुने आज हाया बुसा को चोरी किया है वो हाया बुसा को लेके जल्वी से समुंदर के किनारे मेरे पास आ जा अरे हाँ हाँ बाबा जी मैं अभी आता हूँ अरे यार यार ये बाबा जी को बिस ने बता दिया के ये हाया बुसा को मैंने चोरी किया है यार बाबा जी तो अंतरिया में निकले हाँ तो यार अप लोग उने सुना न क्यार बाबा जी ने मुझे बताया के हमारे साथ समुंदर पार तो एक और दूसरी सीटी है जहां पे हम लोग जा सकते हैं अरे यार साथ समुंदर पार के लोग कैसे होंगे वहां की गाड़ियां कैसी होंगी और वहां पे हमारा गर कैसा होगा अरे यार मुझे रहा नहीं जा रहा एहे रहा नहीं जाता तड़प ही ऐसी है ना वन आवर लेटर मैं दوسरी सीटी के अंदर जा सकता हूँ तो देखो बालोक तुम्हें मेरे लिए वाली जोरी करके लाना होगा तो मैं तुम्हें दूसरी सीटी के अंदर बेज़ दूंगा क्या upgrading गाड़ी चोरी करनी होगी यरे बादाजी अगर पुलिस ने मैं को फकड लिया तो मेरे टकले को फोड देगी अरे हाँ हाँ बाबा जी आप टैंशन मतलो मैं कैसे भी करके आपके ये एक मस्टेंग जीटी कार को चोरी करके लेकर आऊंगा तो चलो अबी मैं अपने हायाबुसा को लेके चलता हूँ भाई भाई बाबा जी हाँ तो यार आप लोगों ने देखा ना क्यार बाबा जी ने मुझे बताया कि अगर मैं उनके लिए एक मस्टेंग जीटी कार को चोरी करके ले क्या हूंगा वो भी जादूई दर्वाजे वाली तो बाबा जी मुझे साथ समंदर पार बेज देंगे लेकिन यार जादूई दर्वाजे वाली मस्टेंग जीटी कार कैसी होती है यार मुझे नहीं पता इसके बारे में चलो यार अभी शोरूम पे चलके देख लेता हूं ना चलो भई जीटी और फरारी और यहां पे आप लोग देखो यार यह रही वो मस्टेंग जीटी कार और यहां पे तो इसका दर्वाजा भी चमक रहा है अरे यार मुझे लगता है ये वही मस्टेंग जीटी कार है जो जादूई दर्वाजे वाली है जिसके बारे में बाबा जी ने मुझे बोला है तो ये गाड़ी तो मुझे बाबा जी को देनी होगी लेकिन यार यहां पे तो कोई सेल मैं दिखाई नहीं दे रहा तो चलो यार उपर चलके शोरूम वाल उसे बात करता हूँ अरे यार लेकिन यहां पे तो कोई बंदा है इन्हें यार लगता है वो सारे बंदे नीचे होंगे चलो यार मीचे चलता हूँ और रिबैंस की टांग मीचे गिर गया हाँ तो चलो यार बाहर चलता हूँ और बाहर चल के किसी बंदे से पूछता हूँ ये शोरूम के बारे में अरे अरे बैया क्या आप तो सामने वाला शोरूम दिखाई दे रहा है अबे हाँ हाँ मेरे को दिख रहा है वो शोरूम में अंदा थोड़ी हूँ तेरी तरह अबे ंबे तुम तो वही हो न जो रोज यहां पे खड़े हो के भीक मांगते हो क्या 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 टुझे सूपरकार चाहिए भीकारी केंके तेरी उकाद तो है नहीं सूपर बाइक लेने की और तू सूपरकार लेने आगया गजब बेज़ती है और साले बिकारी निकल जा यहां से अपने खटारा हाया बुसा को लेके वरना मैं भी पुलिस को कोल करता हूँ रुप बेटा मैं भी पुलिस को कोल करता हूँ पुलिस तुझे बताएगी क्या क्या तू पुलिस को कول करेगा और तूने मुझे बिकारी बोला ये ले मुका खा मुझसे भी अरे यार लगता है इसको कुछ जाद कैज लगी चलो यार यहां से अभी हाया बुसा को लेके गर पे बाग चलता हूँ नहीं हाँ तो चलो यार यहाँ पे अपने बाई को लेके मैं गर पे आ चुका हूँ और यहाँ पे अपने बाई को खड़ा कर देता हूँ और चलो यार अंदर चलता हूँ और शाम होने का इंतजार करता हूँ हाँ तो चलो यार यहां पे थोड़ी देर के अंदर शाम हो चुकी और यहां पे मैंने अपना हुलिया बदल लिया और मैं बन चुका हूँ टकलू चो और यार यहां पे मैंने अपना हुलिया बदल लिया ताके कोई मेर को पहचान ना पाए और यहां पे भाई तुम लोग देखो शाम कितनी ज़्यादा हो चुकी है और यहां पे मैं अपने हाया बुसा को लेकर जल्दी से चलता हूँ शोरूम पे और वहां पे चलके वो मस्टेंग जीटी कार को चुरा के बाग लेता हूँ चला भाई हां तो चलो यार यहां पे अपने बाईक को बगाते बगाते मैं शोरूम पे आ चुका हूँ और यहां पे चलो यार अपने बाईक को खड़ा कर देता हूँ और यार आप लोग देखो यार यहां पे आसपास कोई बंदा भी दिखाई नहीं दे रहा और यहां पे तो शोरूम के अंदर भी कोई बंदा नहीं है और यहाँ पे चलो やर मैं पिस्टल से फायर करके गाड़ी का लॉक तोड लेता हूँ और ये गाड़ी को लेके बाग चलता हूँ अभे अभे कौन है तुर मेरी गाड़ी को क्यों लेके बाग रहा है और बेटा रुख जा मैं तिर को नहीं चौड़ोंगा अरे चोर चोर पकड़ो पकड़ो इसको चोर हमारी गाड़ी को चुरा के बाग रहा है अरे यार चलो यहां से जल्दी से अपनी गाड़ी को लेके बाग चलता हूँ यार अगर पुलिस को पता चल गया तो पुलिस वाले मेरे को नहीं शोड़ेंगे हाँ तो चलो यार गाईज अगली सुबह हो चुकी और यहाँ बे मैं उड़ चुका हूँ चलो यार जल्दी से चलते हैं अपनी गाड़ी को लेके बाबा जी के पास और यार मैंने अपनी गाड़ी को रात को शोरूम से चुरा लिया था और उसके बाद मैंने अपनी गाड़ी को अपने गर के पीछे खड़ा कर दिया ताके पुलिस को पता ना चले तो चलो यह गाड़ी को लेके चलता हूँ बाबा जी के पास a few moments later हां तो चलो यार यहां पर अपनी गाडी को लेके मैं आचुका हूँ बाबा जी की बताई हुई location पे और यहां पर गाडी को खड़ाग कर देता हूँ लेकिन एक second यार यहां पे तो छब्री बाबा मेर को दिखाई नहीं दे रे अरे यार बाबा जी कहां चले ये चलो ये बंदे से पूछता हूँ अरे अरे बाइया क्या आप छप्री बाबा को जानते हो अले अले बाइया में लिको छप्री बाबा के बाले में नहीं पता ले बाइया मुझे तोतले दे दो अरे क्या तुझे चोकलेड चाहिए रे मुझे इधर बाबा जी की पड़ी है नहीं दूँगा तुझे चोकलेड तोतला कहीं का अरे अरे बंटी बेटा तुम आ गए मैं तुम्हारे इंतजार कर रहा था बेटा मुझे पता था तुम ये गाड़ी को चुरा लोगे तुमने तो वो काम कर दिया अच्छा तो बाबा जी अभी मैंने आपको मस्टेंग जीटी कार लाके दे दिया अब मुझे ये बताओ के मुझे साथ समूंदर पार जाने के लिए क्या करना होगा तो देखो बालक ये जो तुमें पीछे समूंदर दिखाई देर है तुमें अपने जादू ये हाया बुसा को लेकर इसके अंदर चले जाना है तो तुम साथ समूंदर पार चले जाओगे लेकिन बालक इसमें एक समस्या है तो देखो बालक तुम साथ समुंदर पार दूसरी सीटी के अंदर जा तो सकते हो लेकिन वहां से कभी वापिस नहीं आ पाओगे अरे यार मुझे रहना भी नहीं यार यहाँ पर चलो यार अपने बाइक को लेके समुंदर के अंदर चलता हूँ और यार आप लोग दिखो यार बाबा जी ने मेरे हाया पूसा को सच में के एक जादू हाया पूसा बना दिया और आप लोग दिखो ये हाईाबूसा पानी के अंदर भी चलता है हाँ चला भई रण तो चलो यार यहां पे अपने हाया बुसा को बगाते बगाते मैं बहुत ही दूरा चुका हूँ लेकिन अभी तक मेरे साथ कुछ भी नहीं हुआ लेकिन एक सेकंड यार ये में कहां गिर गया यज अरे कोई तो बचाओ मेरे को तो कितनी बड़ी बड़ी बिलिंगे है अरे यार कहा डैलीबूर्ट कर दिया जार किसी बंदे से पूछताओ कि यह कौन सा संच चल रहा है और यह कौन सी सिटी है क्यों क्या आपको यह सामधने वाली बिल्डिंग दिखाई दे रही है अबे हाँ हाँ दिख रही है मैं तेरी तरह अंदा थोड़ी हूँ अरे अरे बाईया मुझे ये बताओ के अभी कौन सा सन चल रहा है यहाँ पे सन 2010 अबे टकले तुझे नहीं बता क्या तु 2010 के अंदर जीर है मुझे तो लगता है तु एलियन है रुक मैं अभी पुलिस को कॉल करता हूँ रुक तुझे बताता हूँ मैं अरे क्या तुम पुलिस को बुलाओ गए ये लो मुका खाओ अपिन एक सिग्ड ये कॉल किसकी आ रही है हाँ हलो कौन बोल रहा है जल्दी बोलो अरे सर क्या होगे आज पूरे दस बाज गे लेकिन अभी तक आप शोरूम पे नहीं आएं क्या शोरूम यार मेरा कौन सा शोरूम है इस सीटी के अंदर अरे अरे सर ये आप क्या बोल रहे हो आप बूल गे क्या आपका इस सीटी के अंदर शोरूम है अरे हाँ हाँ मेरे शोरोम है अरे मैं मजाग का रहा था अच्छा मेरे को शोरोम का लोकेशन तो बेजो मैं अभी आता हूँ हाँ तो यार आप लोग ने सुना ना कियार मेरा इस इडिक अंदर शोरोम है और ये लैंबो और गिनी और ये गर भी मेरा है और यार अब मेरे को पता चला के 2010 के अंदर मैं बहुत बड़ा बिजनसमेन था और मेरे बहुत सारे शोरूम थे चलो यार जल्दी से फिर अपने शोरूम पे चलता हूँ चला भई और यार मेरे तो ड्रीम कार महिंदरा थार है बकि तुम लोग अपनी ड्रीम कार का नाम मुझे बता देना अरे अरे माली काप आ गए क्या मैं आपका इंतजार कर रहा था आपने इतनी देर लगा दी अच्छा तो मुझे ये बताओ क्या ये हमारा शोरूम है और ये इतनी सारी गाड़ियां क्या हमारी है अरे अरे सर लगता है आज आपका दिमाग सट्या गया आप बूल गे क्या ये आपका शोरूम है और ये सारी गाड़ियां भी आपकी है और सर मैंने आपको इसलिए बुलाया क्योंकि हमारे शोरूम के अंदर गाड़ियां बहुत कम हो चुकी है और हमें गाड़ियों का आडर भी देना है अरे यार इतनी सारी गाड़ियां तो हैं हमारे शोरूम के अंदर और कितनी गाड़ियां मंगाओगे अच्छा तो फिर ये बताओ कितनी गाडियां ओर करूँ अच्छा तो ठीक है फिर मैं अपनी वैगनार को लेके गूमने चलता हूँ और यार ये वैगनार को चलाने में तो कितना मज़ा आ रहा है एहे रहा नहीं जाता तरपी ये इसी है